जय हिंद दोस्तों, Unacademy Defence Gurukul के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। Daily dose of PYQ and MCQ series के साथ एक बार मैं फिर हाजिर हूँ शानदार से सवालों के साथ। आज के सेशन का पहला सवाल पूर्ण स्वराज से रिलेटेड है दोस्तों। क्वेश्चन है, the Purna Swaraj declaration was made in which Indian National Congress session? यानी जो पूर्ण स्वराज यानी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की जो मांग थी, डिक्लेरेशन थी, उसको इंडियन नेशनल कांग्रेस के किस सेशन में रखा गया था? लाहौर, कलकत्ता, बॉम्बे या लखनऊ? और यहाँ पे आप पिक्चर में देख पा रहे हो नेहरू जी खड़े हैं, यानी कि ये जो पूर्ण स्वराज की घोषणा थी, पूर्ण स्वराज का जो डिक्लेरेशन था, वो लाहौर सेशन में 1929 में रखा गया था। डेट था दोस्तों 19 दिसंबर 1929, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पास किया था हिस्टोरिक पूर्ण स्वराज यानी टोटल इंडिपेंडेंस रिजोल्यूशन को लाहौर सेशन के अंदर में। यहाँ से एक और सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि इस सेशन में उस टाइम पे इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे? तो उस टाइम पे इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट जवाहरलाल नेहरू ही थे। ठीक है, so the declaration of Purna Swaraj और complete independence from British rule during the Lahore session of the Indian National Congress was passed in December 1929। Now let me tell you, एक और जानकारी मैं आपको दे देता हूँ जो कि बहुत ही जरूरी है। तो यार the resolution aimed for complete independence from British rule, लेकिन 26 जनवरी 1930 को कांग्रेस पार्टी ने अर्ज किया सभी भारतीयों से कि इंडिपेंडेंस डे के रूप में उसको मनाएँ। हालाँकि अभी हम इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त को मनाते हैं, राइट, लेकिन 26 जनवरी 1950 को ही भारत के संविधान को लागू करने का दिन चुना गया और इसीलिए, इसीलिए अभी हम लोग 26 जनवरी को रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होगा ना? तो 26 जनवरी को ही संविधान क्यों लागू किया गया, जबकि 26 नवंबर 1949 को तो हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया था, अडॉप्ट कर लिया था? क्योंकि 26 जनवरी 1930 को हम लोगों ने पहली बार कांग्रेस पार्टी के अर्ज पे भारतीयों ने पहली बार इंडिपेंडेंस डे मनाया था, इसलिए उसी शुभ दिन को चुन करके भारत का संविधान लागू किया गया और उसी दिन को हम लोग रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। दोस्तों आज के सेशन का दूसरा सवाल भी बहुत ही तगड़ा है। The Sundarbans mangrove forest is predominantly located in which Indian state? यानी जो सुंदरबन मैंग्रोव फॉरेस्ट है वो किस स्टेट में लोकेटेड है? Can you, can you guess? Gujarat, Kerala, Tamil Nadu. वैसे देखो भारत में जो सबसे ज्यादा फॉरेस्ट एरिया है वो एमपी में है, लेकिन जो सुंदरबन मैंग्रोव फॉरेस्ट है ये वेस्ट बंगाल के अंदर में पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, so the Sundarban known for its unique mangrove forest and is also a UNESCO World Heritage Site, predominantly located in the state of West Bengal, that is in India.
तीसरे सवाल पे आते हैं दोस्तों, which of the following river is not a tributary of the river Ganga. इनमें से कौन सी नदियां गंगा नदी की ट्रिब्यूटरी नहीं है? तो दोस्तों गंगा जो कि भारत की सबसे लंबी नदी है, जिसकी भारत में लंबाई जो है वो लगभग 2525 किलोमीटर है और ये भारत की सबसे लंबी नदियों में से एक है। तो यार गंगा नदी की जो ट्रिब्यूटरी है वो राइट बैंक और लेफ्ट बैंक दोनों ही बैंक्स में है, यानी, अ, यमुना क्या गंगा नदी की ट्रिब्यूटरी है? यस और नो? Yes absolutely. तो आपसे पूछा है which of the following river is not a tributary of the Ganga. आपको क्या लगता है दोस्तों? हाँ जी, देखो, आ, अलकनंदा गंगा नदी की, आ, ट्रिब्यूटरी है, गोमती भी है, ठीक है, काली भी है, तामसा, पुनपुन, दामोदर, शारदा, राप्ती, छोटी गंडक, ठीक है। अगर हम, आ, सिलसिलेवार तरीके से चलें तो मान लो ये गंगा नदी निकल रही है, आपको मैं थोड़ा मैप के थ्रू इसको समझाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से गंगोत्री ग्लेशियर से निकली गंगा नदी और जैसे ही गंगा नदी आगे बढ़ती है ना, तो इसके राइट, राइट साइड और लेफ्ट साइड, जैसे ऊपर वाले साइड को हम बोलेंगे लेफ्ट साइड और नीचे वाले साइड को बोलेंगे राइट साइड, ठीक है। तो जो रिवर के मेन ट्रिब्यूटरीज हैं राइट बैंक से, they are Yamuna and Son. Yamuna और सोन मेन ट्रिब्यूटरीज हैं, that you can see here. This is Son and, uh, you can see here this is Yamuna. तो यमुना और सोन दो मेन ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है जी। वहीं अगर हम लेफ्ट साइड से बात करें तो लेफ्ट बैंक में रामगंगा, घाघरा, गंडक, कोसी, महानंदा, ये सारे ट्रिब्यूटरीज हैं। और गंगा नदी का जो, का जो लंबाई है भारत के अंदर that is 2525 kilometre, जिसमें 1450 किलोमीटर तो अकेले उत्तराखंड में ही है और यूपी में, ठीक है, 445 किलोमीटर बिहार में है और 520 किलोमीटर वेस्ट बंगाल में है। Now let me tell you, Godavari नदी जो है ना, Godavari, uh, this is a separate river system entirely and not tributary of the Ganga. Godavari को गंगा ऑफ साउथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गंगा ऑफ साउथ, ठीक है जी, यानी दक्षिण गंगा बोलते हैं। और दक्षिण की गंगा कावेरी को बोलते हैं, याद रखना, दक्षिण की गंगा कावेरी को बोलते हैं और दक्षिण गंगा गोदावरी को बोलते हैं। This is the main difference. जिसमें की लग जाए वो कावेरी वाला है, ठीक है जी। तो Godavari is the absolutely right answer. Now let us move to the next question. The green revolution in India was most successful in increasing the production of. दोस्तों भारत के अंदर ग्रीन रिवॉल्यूशन के जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है, ठीक है। तो M S Swaminathan is called the father of green revolution in India. और ग्रीन रिवॉल्यूशन नाइनटीन सिक्सटीज के आसपास में आया था, जिसके कारण पंजाब और हरियाणा जैसे स्टेट में वीट और राइस के प्रोडक्शन में काफी बढ़ोतरी देखने को मिली थी, ठीक है। तो दिस, अ, जो सबसे ज्यादा सक्सेसफुल रहा वीट और राइस में रहा, ठीक है, इसके प्रोडक्शन काफी हद तक बढ़ गए थे, अ, क्योंकि हाई याइल्ड वैरायटी के सीड्स यूज किए जा रहे थे, फर्टिलाइजर्स यूज किए जा रहे थे और इरिगेशन सिस्टम को इंप्रूव कर दिया गया था, ठीक है।
So the right answer would be wheat and rice. Option A is the absolutely right answer guys. Now let us move ahead. Which Indian state is the largest producer of coffee? ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, CDS में, AFCAT में और अलग-अलग एसएससी एग्जाम्स में भी आया है। तो दोस्तों कर्नाटका अभी नंबर 1 पे है कॉफी के प्रोड्यूसर में, ठीक है। So Karnataka, option C is the absolutely right answer. Karnataka is the largest producer of coffee in India. Now let us move ahead. अब हम डिस्कस करने वाले हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को, और पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा दोस्तों। The term gross domestic product, जिसको हम जीडीपी से रेफर करते हैं, इसका मतलब क्या होता है? What is GDP? The total value of all the goods and services produced within a country, country's border in a specific period of time. ये बहुत हद तक सही है। The total value of all the goods and services produced by a country's citizen in a specific time period. अब देखो ए और बी में क्या डिफरेंस है। The total value of all the goods and services produced within a country's border in a specific time period, और दूसरा है कि produced by the country's citizen, बस कंट्रीज सिटीजन यहां पे लगा हुआ है। The total export and import of export of a country, no. The total import of a country, no. A और बी, अब आपको डिसाइड करना है कौन सा होना है। दोस्तों एक देश के अंदर, एक देश की टेरिटरी के अंदर में इवन अगर विदेशी लोग भी आकर के काम कर रहे हैं ना, तो पूरे साल में, पूरे एक टाइम, स्पेसिफिक टाइम पीरियड में total value of all the goods and services, यानी जितनी भी प्रोडक्शन हुई उन सबकी जो टोटल वैल्यू है ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? जीडीपी बोलते हैं, ठीक है। So the total value of all the goods and services produced within the country's border in a specific time period. तो जीडीपी एक ब्रॉड मेजरमेंट है नेशन के ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ का, ठीक है जी। सो इस बार भारत का जो जीडीपी है वो उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिली है, and that's a good sign of कि, अ, हमारे देश में अब धीरे-धीरे गरीबी कम हो रही है। नाउ अगला सवाल है दांडी मार्च से रिलेटेड। दांडी मार्च, जिसको हम साल्ट सत्याग्रह के नाम से भी जानते हैं, is also known as salt satyagraha, was led by Mahatma Gandhi. तो महात्मा गांधी अपने 78 साथियों के साथ डांडी, जो कि एक विलेज है गुजरात में, वहां पे नमक के कानून को तोड़ने के लिए गए थे, and it was in the year 1930। ठीक है दोस्तों, तो 1930 में, अ, दांडी मार्च और साल्ट सत्याग्रह गांधी जी के द्वारा किया गया था। ये एक नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट था that was led by Mahatma Gandhi in March and April. 12 March को चले थे और शायद 6 अप्रैल को पहुंचे थे ना, do you remember? Yes. तो ये जो ब्रिटिशर्स ने साल्ट के ऊपर में टैक्स लगाया था ना, उसके खिलाफ उस कानून को तोड़ने के लिए ये सत्याग्रह किया गया था, ठीक है। ये एक नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट था जो कि साबरमती आश्रम, जो कि अहमदाबाद में है, वहां से निकल करके डांडी तक गांधी जी पैदल यात्रा पे गए थे अपने 78 साथियों के साथ और नमक बना करके उस कानून को तोड़ा था। नाउ अगला सवाल है दोस्तों, the treaty of Versailles was signed in the year. देखो ये जो ट्रीटी ऑफ वर्साइलिस है ना, this is related to world war one, ठीक है। और वर्ल्ड वॉर वन 1914 में स्टार्ट हुआ था दोस्तों, 1914 में स्टार्ट होकर के 1918 तक चला और उसके एक साल के बाद यानी 1919 में ट्रीटी ऑफ वर्साइलिस साइन हुआ था। That was signed on June 28 1919 officially, जब वर्ल्ड वॉर वन एंड हुआ जर्मनी और एलाइड पावर के बीच में, ठीक है। नाउ वर्ल्ड वॉर टू कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक चला था, ठीक है। जब हिटलर मारा गया उसके बाद यूएन का गठन हुआ, फिर यूएन शांति दूत बन करके आया और जापान के ऊपर यूएसए ने बॉम्ब भी गिरा दिया था, जिसका नाम था लिटिल बॉय और फैट मैन, याद है ना आपको? गुड। दोस्तों चौथा सवाल जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, and the question is which of the following is not correctly matched. इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है? तो देखो फ्रंटियर गांधी को तो हम लोग खान अब्दुल गफ्फर खान, फ्रंट, खान अब्दुल गफ्फर खान को हम लोग फ्रंटियर गांधी के नाम से जानते हैं, यानी इनका निकनेम है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को हम लोग आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं और सरोजनी नायडू को हम लोग नाइटिंगल ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। लेकिन देश बंधु सी आर दास को बोला जाता है, ठीक है। चितरंजन दास जी को हम लोग देश बंधु के नाम से जानते हैं, ठीक है। देश बंधु यानी फ्रेंड ऑफ कंट्री, राइट। तो option A would be the absolutely right answer friends, क्योंकि नॉट करेक्टली मैच्ड आपसे पूछा था। अगला सवाल, और ये भी बेहद ही प्यारा सवाल है। The question is which of the following is are true about Sarojini Naidu. दोस्तों Sarojini Naidu, she was the first women president of the Indian National Congress. क्या पहली महिला प्रेसिडेंट थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की? Do remember, she was the first Indian women president of Indian National Congress, ठीक है। एनी बसंत इससे पहले बनी थी ना। She was the first women governor of the of the independent India. ये बिल्कुल सही है, यूपी की पहली महिला गवर्नर बनी थी। She was the first health minister of the independent India. She wrote the famous golden bough. आपको क्या लगता है दोस्तों? दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जो पहली महिला प्रेसिडेंट थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, she was Annie Besant, 1917 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट बनी थी और पहली भारतीय महिला प्रेसिडेंट सरोजनी नायडू थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की। तो उस हिसाब से हमारा जो पहला स्टेटमेंट है वो गलत हो जाएगा, क्योंकि फर्स्ट वुमेन लिखा है, फर्स्ट इंडियन वुमेन नहीं लिखा है, ठीक है। अब दूसरा स्टेटमेंट सही है, क्योंकि यूपी की जो पहली महिला गवर्नर बनी वो सरोजनी नायडू ही थी, यानी भारत में किसी भी स्टेट की पहली महिला गवर्नर सरोजनी नायडू ही बनी, ठीक है। भारत के अंदर पहली जो हेल्थ मिनिस्टर थी, आ, उनका नाम था राजकुमारी अमृत कौर, ठीक है। Now she was the first health minister of India, 1947 से 57 तक इन्होंने सर्व करा था, ठीक है। और ये एकमात्र फीमेल कैबिनेट मेंबर थी जवाहरलाल नेहरू के पहले कैबिनेट में।
गोल्डन बाउ, दोस्तों गोल्डन बाउ लिखा है जेम्स जॉर्ज फ्रेजर ने, तो उस हिसाब से थ्री और फोर भी गलत हो गया, यानी सिर्फ स्टेटमेंट टू सही है। अब एक बात मैं आपको बताता हूं, जैसे कभी-कभी ना इस टाइप का मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन पूछ लेता है और एकदम बेसिक सा स्टैटिक जीके का आपको क्वेश्चन पूछेगा cds में। तो land of rising sun, land of rising sun Japan को बोलते हैं दोस्तों, ठीक है, और land of midnight sun Norway को बोलते हैं। अब अगर दो आपको याद है ना, इतने से ही आप पूरा आंसर निकाल लोगे। ए का हो गया तीसरा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए रिजेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर बी रिजेक्ट हो गया, बी का हो गया चौथा, तो बी का चौथा, उस हिसाब से ऑप्शन नंबर सी भी रिजेक्ट हो गया, एक ही ऑप्शन बचाना। अब आप देख सकते हो सी का है दूसरा, ठीक है जी, यानी land of thousand lakes Finland को बोलते हैं, ठीक है, और डी का हो गया पांचवा, लैंड ऑफ थंडरबोल्ट भूटान को बोलते हैं, और कल के सवाल में मैंने आपको पढ़ाया भी था, ठीक है। तो यार cds के ये, cds के लिए ये सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और इसी पैटर्न पे एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। अब एक सवाल मैं आपके लिए छोड़ करके जाता हूं, आपको बताना है दोस्त, the largest river island in the world Majuli is located in which Indian state. जल्दी से वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट सेक्शन में जवाब दे दीजिए। दोस्तों जाते जाते एक और खास अपडेट आप सबको दे देता हूं, that is regarding current affairs की पीडीएफ, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है, NDA, CDS, AFCAT, CAPF and SSB aspirants के लिए। फटाफट से इस बारकोड को स्कैन कीजिए और पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है। Now let me tell you, अगर आपने AFCAT के लिए अभी तक बैचेस ज्वाइन नहीं करी है तो this is the last time for you friends. इसके बाद आपके ऊपर ना बहुत सारा ऐसे बैकलॉग्स हो जाएगा, तो I would suggest you कि अगर आपको AFCAT में अच्छे रैंक्स लाने हैं तो अभी से पढ़ाई स्टार्ट कीजिए, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे ना अगर आप सोचते हो लास्ट के प-, साठ दिनों में कर लेंगे तो उससे बस एग्जाम पास कर सकते हो, आप अच्छे रैंक नहीं ला सकते, ठीक है। रैंक लानी है तो आपको कंसिस्टेंट होकर के पढ़ाई करनी पड़ेगी, चाहे आप बैच से पढ़ो या सेल्फ स्टडी से पढ़ो, that is your choice, ठीक है। और हर बच्चे का अलग-अलग नीड होता है, है ना, तो उस हिसाब से आपको अपनी नीड देखनी है। नाउ ये सारे बेनिफिट्स हैं इन बैचेस के जिसको आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम और इंस्टाग्राम है जिसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे भी हमारे करंट अफेयर से रिलेटेड, अ, कंटेंट आते रहते हैं। अब दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है cds एस्पिरेंट्स के लिए। आप में से बहुत सारे बच्चों ने Rakshak Crash Course को ज्वाइन कर लिया है, जिन्होंने अभी तक नहीं ज्वाइन किया है उनको ब-, मैं बस एक बार अवेयर कर देना चाहता हूं कि यार this is the last time for you. उन्नीस, उनतीस फरवरी से बैचेस स्टार्ट हो चुकी हैं, तो अभी भी आपके पास मौका है, बैच में ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपकी जो प्रिपरेशन की इफिशियंसी है ना वो अभी से टेन टाइम्स बढ़ जाएगी, क्योंकि आप पूरी टीम में लग करके और मेहनत कर रहे होंगे। आपके साथ बहुत सारे बच्चे जो हैं जोश और उमंग से लगे हैं और उससे आपका भी जोश दस गुना बढ़ जाएगा। So this is the last time for you friends. अगर आपको कोई टेक्निकल हेल्प चाहिए इस नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं। This, this are the best of faculties ever on Unacademy, so you can trust them and go for the plus subscription. साथियों, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।